तो चलिए आप सभी सेविका बहनों के लिए एक बार फिर से एक नया अपडेट आप लोगों के poshan tracker ऐप में आ चुका है। ये जो अपडेट है वो आप लोगों का 16.4 का अपडेट आ चुका है। इसमें आप लोगों के लिए दो खास अपडेट आई है। दोनों खास अपडेट को जानने के लिए आप लोग वीडियो को अंत तक जरूर देख लीजिएगा। चलिए यहाँ से हम इसको क्या करते हैं कि सबसे पहले हम लोग प्ले स्टोर में आएंगे और इस poshan tracker ऐप को अपडेट कर लेंगे। जैसे कि यहाँ पे हम प्ले स्टोर को ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद यहाँ पे हम सर्च बार में सर्च करेंगे, poshan tracker लिख के सर्च करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कि अपडेट करने का ऑप्शन आ चुका है। तो यहाँ पे आप लोगों को अपडेट देखने को मिल जाएगा। सबसे पहले आप लोग क्या करेंगे कि आप लोग अपने poshan tracker ऐप को 16.4 का जो न्यू वर्जन है उसको आप लोग अपडेट कर लेंगे। यहाँ पे आप लोग देखेंगे कि जो ये अपडेट आया है वो 11 नवंबर 2022 को आया है। यहाँ पे दो अपडेट आप लोगों को देखने को मिलेगा। पहला अपडेट है माइनर बग फिक्सेस, दूसरा अपडेट है ऐप ऑप्टिमाइजेशन। यानी कि पहला जो अपडेट है माइनर बग फिक्सेस, जैसे कि आप लोगों को poshan tracker ऐप में छोटी-छोटी समस्याएं जो आती है, जैसे कि अभी जो समस्या चल रही है आधार वेरिफिकेशन और न्यू रजिस्ट्रेशन करने के बाद आप लोगों का आधार वेरिफिकेशन करने में समस्या आ रही है, या और भी कोई समस्या अगर आ रही हो तो वो आपकी समस्या यहाँ पे ठीक हो जाएगी, ठीक है। दूसरा है ऐप ऑप्टिमाइजेशन, यानी कि आप लोगों का जो poshan tracker ऐप है उसको फिर से ऑप्टिमाइज़ कर दिया गया है। तो चलिए हम लोग इसको अपडेट कर लेते हैं, आप लोग भी इसको अपडेट कर लीजिएगा। यहाँ पे हम इसको अपडेट वाले पे क्लिक करेंगे। बहुत ही कम एमबी का है, आपका जल्द ही अपडेट हो जाएगा। जब तक ये अपडेट हो रहा है आप लोग इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और जो भी आंगनबाड़ी सेविकाएं अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं की हैं वो आप लोग सब्सक्राइब जरूर करके रख लीजिए, ताकि poshan tracker ऐप से रिगार्डिंग कोई भी अपडेट आती हो आपको सबसे पहले इसकी जानकारी मिल जाए। यहाँ पे हमारा poshan tracker ऐप अपडेट हो चुका है, हम लोग यहाँ से डायरेक्टली ओपन कर लेते हैं। तो चलिए अब हम लोग ऐप ऑप्टिमाइजेशन के बारे में जान लेते हैं। ऐप ऑप्टिमाइजेशन जो अपडेट आया है वो क्या है। जैसे कि यहाँ पे आप लोग देख पाएंगे अपडेट AWC location, इस पर हम लोग टच करेंगे। जैसे ही हम लोग टच करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कि आपका जो ऐप है फिर से इसको ऑप्टिमाइज़ कर दिया गया है। पहले यहाँ पे दो बॉक्स करके आता था येस और नो सेलेक्ट करने का, तो उस ऑप्शन को हटा के यहाँ पे इसको इस प्रकार से फीचर को ऐड किया गया है। यहाँ पे देख सकते हैं सक्सेस का मैसेज दिखा रहा है, यानी कि आपका जो AWC location है वो सक्सेस हो चुका है 24 घंटों के लिए। फिर आप जब दोबारा आंगनबाड़ी केंद्र पे जाएंगे तो आप अपना जो स्टेटस है यानी लोकेशन है उसको ऑन कर सकते हैं। ऑन करने के लिए आप लोगों को क्या करना है, यहाँ पे अपडेट करे पे क्लिक कर देना है। चलिए यहाँ पे हम क्लिक कर देते हैं। जैसे ही हम यहाँ पे क्लिक करते हैं तो फिर से एक नया फीचर यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। अब आप लोग यहाँ पे ध्यान से समझिएगा कि यहाँ पे ये क्यों दिखा रहा है। जैसे कि यहाँ पे आपका ये जो आंगनबाड़ी सेंटर है वो यहाँ पे दिखा रहा है और ये आंगनबाड़ी सेविका है, यानी कहने का मतलब है यहाँ पे एक मैसेज दे रहा है, are you at anganwadi centre now, क्या अभी आप आंगनबाड़ी सेंटर पे उपलब्ध हैं। तो ये जो लोकेशन है वो आपको आंगनबाड़ी सेंटर से ही आपको location on करना है। आप 50 या 100 मीटर के आसपास में इसको लोकेशन को ऑन कर सकते हैं, लेकिन आंगनबाड़ी सेंटर से ही आप लोग ऑन कीजिएगा तो ज़्यादा बेटर रहेगा।
ठीक है, आपको क्या करना है, अगर आप आंगनबाड़ी सेंटर पे हैं तो आपको यहाँ पे हाँ पे क्लिक कर देना है। और सबसे बड़ी बात कि आपको यहाँ पे जो लोकेशन आपके फ़ोन में होता है उस लोकेशन को आपको यहाँ पे ऑन ज़रूर रखना है। यहाँ पे देख सकते हैं ये लोकेशन है, यहाँ पे आपको ऑन इसको ज़रूर रखना है। तो जैसे ही आप यहाँ पे हाँ वाले पे क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं एक मैसेज आ चुका है, AWC location capture and save successfully, यानी कि आपका जो आंगनबाड़ी केंद्र का लोकेशन है वो कैप्चर हो चुका है कि आप आंगनबाड़ी केंद्र से ही अपने लोकेशन को ऑन किए हैं। ठीक है, तो आप लोग ध्यान रखिएगा, आंगन तो आपका जो आंगनबाड़ी सेंटर से लोकेशन है वो अपडेट होके चला जाएगा। यहाँ पे आप एक मैसेज देख पाएंगे, इसमें भी आप लोगों को क्लियरली लिखा गया है, this feature should be used only when you are at anganwadi centre so that accurate location of AWC can be capture. यानी कहने का मतलब है कि ये जो फीचर है वो आप लोगों को आंगनबाड़ी सेंटर से ही आपको AWC location को कैप्चर करेगा। तो आप लोगों को एक बात ध्यान में रखना है कि आपको आंगनबाड़ी केंद्र पे ही जाके आपको अपना location on करना है। ठीक है, तो इस प्रकार से आप लोग देख सकते हैं कि ये जो नया फीचर आया है AWC location में, तो आप लोग इस प्रकार से अपना जो लोकेशन है वो यहाँ पे हाँ पे क्लिक करके भर सकते हैं। चलिए अब दूसरी अपडेट के बारे में जान लेते हैं। जैसे कि दूसरा जो अपडेट है वो आप लोगों को poshan tracker ऐप में जो माइनर वर्क फिक्स था उसको यहाँ पे ठीक किया गया है। जैसे कि न्यू रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको आधार वेरिफिकेशन करने में प्रॉब्लम आ रही थी, अब वो प्रॉब्लम आपको नहीं आएगी, आप लोग आसानी से इसको कर पाएंगे। और भी जो कुछ छोटी मोटी समस्या अगर चल रही हो तो उसको भी यहाँ पे ठीक कर दिया गया है। तो इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। ये दोनों अपडेट आप लोगों को कैसी लगी, वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आई हो तो इस वीडियो को आप लोग लाइक कर दीजिएगा। चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि बहुत सारी आंगनबाड़ी बहनें ऐसी हैं जो सिर्फ वीडियोस देखती हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं करती हैं। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट रहेगी कि आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि आने वाले वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए आप सभी का इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।